मटर की फसल पर खरपतवार एक बहुत ही गंभीर और बड़ी समस्या है। यदि हम मटर की फसल पर समय रहते खरपतवार को रोकथाम कंट्रोल नहीं करते हैं तो यह न केवल उपज को कम करता है बल्कि हमारी फसल को भी कमज़ोर कर देता है, क्योंकि वैसे भी मटर की फसल कम दिन की है जिस पर पोस्ट इमरजेंट हार्बिसाइड का आप स्प्रे नहीं कर सकते हैं। जो भी आपको स्प्रे करना है प्री इमरजेंट हार्बिसाइड का स्प्रे करना है, तो प्री इमरजेंट हार्बिसाइड कौन सी बेस्ट है मटर की फसल के लिए, कितनी क्वांटिटी पर और किस स्टेज पर आपको स्प्रे करना चाहिए, कौन सी सावधानी रखनी चाहिए और क्या प्री इमरजेंट हार्बिसाइड यानी अंकुरण से पूर्व खरपतवार अंकुरण से पूर्व हमको सिंचाई करके स्प्रे करना चाहिए या फिर सिंचाई के पूर्व स्प्रे करना चाहिए, बुआई से कितने घंटे बाद हमको स्प्रे करना है एवं खरपतवार को आप कैसे अंकुरण से पूर्व ही कंट्रोल कर सकते हैं और आपकी फसल भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ पकड़ेगी, खरपतवार मुक्त रहेगी। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं भारतीय कृषि network advance agriculture YouTube channel. मैं हूं आपका दोस्त शिव कुमार और भाई चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आज का जो हमारा उद्देश्य टॉपिक है कि मटर की फसल पर खरपतवार को उगने से पहले ही आप कैसे कंट्रोल और रोकथाम कर सकते हैं। तो देखिए, मटर की फसल वैसे कम दिन की फसल है और यदि हम इसको पोस्ट इमरजेंट हार्बिसाइड का स्प्रे करते हैं तो कोई भी हमको अच्छे रिजल्ट परिणाम नहीं मिलने वाले हैं और केवल और केवल मटर की फसल पर आप प्री इमरजेंट हार्बिसाइड का स्प्रे कर सकते हैं। तो आपको अंकुरण के पूर्व ही, जैसे मान लीजिए आपको करना क्या है, कृपया ध्यान से सुनिए। मटर की फसल पर खरपतवार रोकथाम करने के लिए सरल और आसान विधि। तो देखिए, जैसे ही आपने मटर की बुआई की है, एक दो घंटे के अंदर आप पेंडामेथिलीन तीस परसेंट ई को एक लीटर 200 लीटर पानी में घोल करके आपको स्प्रे कर देना है। आप कब करना है, मटर की आपने बुआई की है, मटर अंकुरण के पूर्व ही एक दो घंटे के अंदर आप स्प्रे कर दीजिए। जो खरपतवार है उगने वाले सभी खरपतवार को आप एक साथ कंट्रोल और रोकथाम कर सकते हैं। मटर की फसल पर जो डोज है पेंडामेथिलीन तीस परसेंट ई को एक लीटर 200 लीटर पानी में घोल करके आपको छिड़काव कर देना है प्रति एकड़ की दर से। फिर उसके बाद ही आप सिंचाई करें। जो उगने वाले खरपतवार हैं आप बड़े ही आसानी से उनको कंट्रोल और रोकथाम कर पाएंगे। जब तक हमारी मटर की फसल खरपतवार मुक्त नहीं रहेगी तब तक अच्छा उपज और बढ़वार देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो मटर की फसल पर जरूरी है कि खरपतवार उगने से पहले ही आप पेंडामेथिलीन स्प्रे करके भी कंट्रोल और रोकथाम कर सकते हैं। तो आप मटर की फसल पर बुआई के जस्ट बाद पेंडामेथिलीन तीस परसेंट ई को एक लीटर 200 लीटर पानी में घोल करके आप स्प्रे कर दीजिए। पेंडामेथिलीन एक प्री इमरजेंट हार्बिसाइड है जो कि आप अपनी मटर की फसल पर अंकुरण के पूर्व भी आपको स्प्रे करना चाहिए। सावधानी बहुत ही ज़रूरी है। जैसे ही आपने मटर की बुआई की है, एक दो घंटे के अंदर आप स्प्रे कर दीजिए। कहने का मतलब ये है कि जो मटर है अंकुरण के पूर्व ही आपको पेंडामेथिलिन प्री इमर्जेंट हर्बिसाइड का स्प्रे कर सकते हैं, बहुत ही आपको अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे। तो आज की इस वीडियो पर हमने मटर की फसल पर खरपतवार रोकथाम करने के लिए सरल और आसान विधि बताई। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट एडवांस एग्रीकल्चर डॉट इन पर भी विजिट कर सकते हैं। धन्यवाद।